जब लोग स्मार्टफोन लेते हैं तो ये देखकर नहीं लेते हैं कि वो पर्टिकुलर फोन उनके बजट में है या फिर उस स्मार्टफोन में फीचर्स कितनी है। कुछ लोगों को तो इन सब चीजों से फर्क भी नहीं पड़ता एंड वो फीचर्स यूज भी नहीं करते। बट फोन लेने से पहले उन्हें एक चीज जरूर पता होनी चाहिए, वो है फोन की प्रॉब्लम्स, कि उनके फोन में प्रॉब्लम्स क्या है। क्योंकि लोगों को उनके फोन में क्या चाहिए, एक अच्छी रिलायबिलिटी जो कि कस्टमर को वो ब्रांड ऑफर करती है। That means कि जब आप वो पर्टिकुलर फोन लेते हो तो ब्रांड आफ्टर सेल सर्विस उसकी कैसी देती है या फिर सॉफ्टवेयर सपोर्ट कैसा है। एंड कहीं ऐसा तो नहीं है जब आपने वो फोन ले लिया तो कुछ टाइम बाद आपके बिना किसी गलती से उनके हार्डवेयर में इशू आ जाए या फिर सॉफ्टवेयर वाइज कुछ प्रॉब्लम आ जाए। वैसे तो आपने moto G54 5G का काफी सारा रिव्यू देखा होगा, इवन मैंने भी अपने चैनल पे 1 मंथ, 2 मंथ, 3 मंथ रिव्यू कर रखा है। बट रिव्यूअर्स लोग जनरली रिव्यू में क्या करते हैं, वो अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। बट इस चैनल पे मैं अब ऐसी सीरीज शुरू कर रहा हूं जिसमें मैं स्मार्टफोन्स का first impression, long term review तो करता ही हूं, बट अपार्ट फ्रॉम that मैं डेडिकेटेड ऐसी वीडियोस बताऊंगा जिसमें मैं फोन के सिर्फ प्रॉब्लम्स की बात करूंगा एंड जो मैंने एक्सपीरियंस किए वो, या फिर मेरे रिव्यूज में जो कस्टमर्स ने कमेंट किए है, अच्छी बातें, बुरी बातें, या फिर कोई प्रॉब्लम्स, या इवन जब लोग लेते हैं एंड फ्लिपकार्ट पे भी या अमेजॉन पे भी रिव्यू करते हैं ना, तो उस पे भी जो जो प्रॉब्लम्स है वो ट्राई करूंगा एड्रेस करने की एंड ट्राई करूंगा मैं उसके सॉल्यूशंस देने की, अगर उसके सॉल्यूशंस है तो। तो अगर आपको भी एक स्मार्ट कस्टमर बनना है तो आप मेरे चैनल को फॉलो कर सकते हो, क्योंकि सीरीज का ये पहला वीडियो है, अभी बहुत सारी वीडियोस आना स्मार्टफोन्स पर बाकी है। तो हे गाइस, मेरा नाम अभिनव, आप देख रहे हैं tech at 6 एंड इस वीडियो में हम बात करेंगे top 5 problems with Moto G54 5G। Let's begin. तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, आफ्टर वाचिंग this video अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर कर देना एंड इसका लॉन्ग टर्म रिव्यू देखना है तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। वैसे मैं इस फोन को 3 महीने से यूज कर रहा हूं। पहले प्रॉब्लम की तरफ बढ़ते हैं एंड क्या ये प्रॉब्लम मुझे भी हो रही है कि नहीं उसके बारे में भी बात करेंगे। तो पहला प्रॉब्लम है इसके कैमरा से रिलेटेड। बहुत लोग बोल रहे हैं इसके कैमरा में ना वो फॉगी तरीके का हार्डवेयर इशू हो रहा है, सॉफ्टवेयर इशू नहीं, बट इनके जो लेंस है ना उसमें काइंड ऑफ हाफ फॉगी हो जा रहा है। एंड गाइस ये 1 2 3 कमेंट्स नहीं आए बल्कि 7-7 कमेंट्स आए हैं एंड उनके भी रिप्लाईज में बहुत लोगों ने कहा है me too, me too, me too. That means कि ये प्रॉब्लम रियल है। एंड यस, मेरे वाले फोन में ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ है एंड ये फोन तो मैं यूज कर रहा हूं। इवन मेरे एक फ्रेंड ने भी उनकी मदर को ये फोन दिया था, तो मैंने पर्सनली ये वीडियो बनाने से पहले ना उनसे कंसल्ट किया, जाकर पूछा कि भाई आपका क्या एक्सपीरियंस है। तो हाँ, वो ज्यादा यूज नहीं करती है तो ज्यादा नहीं बता पाएगी, बट फिजिकली डैमेज मैंने नहीं देखा। या फिर मैंने अपने दोस्त से भी पूछा कि भाई उनको कुछ प्रॉब्लम आ रही है क्या, तो उन्होंने भी कहा कि भाई एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो यस, डेफिनेटली ये प्रॉब्लम हार्डवेयर है एंड मोटो को इसे फिक्स करना चाहिए। तो गाइज अगर आपके स्मार्टफोन में भी ये प्रॉब्लम है तो सिंपली मैं आपको यही सजेस्ट कर सकता हूं कि एक बार सर्विस सेंटर विजिट कर लो एंड एक बार उनसे पूछ लो कि क्या प्रॉब्लम है, एंड अगर वो ठीक कर देते हैं तो आप मुझे कमेंट में बता देना ताकि मैं आगे भी लोगों को बता पाऊं कि भाई आप सर्विस सेंटर जाओगे तो ठीक हो जाएगा, या फिर अगर वो ठीक नहीं करते तो भी कमेंट कर देना कि मैं एटलीस्ट लोगों को इन्फॉर्म कर सकूं। But the problem is real and ये मेरे वाले यूनिट में नहीं हुआ है या मेरे जान पहचान में नहीं हुआ है, बट कमेंट्स काफी सारे आए हैं। एंड यस, कैमरा एवरेज है एंड आपको अगर कैमरा का भी फुल रिव्यू देखना है तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हो। तो the second problem is with this phone is its network. Guys, network की कनेक्टिविटी में लेकर 5G को लेकर सिम सपोर्ट को लेकर काफी ज्यादा इशू है। बहुत लोग बोल रहे हैं इसमें 5G या VI सपोर्ट नहीं कर रहा है। यस, मैं पर्सनली इसमें एयरटेल एंड जियो यूज कर रहा हूं, तो दोनों में प्रॉब्लम नहीं है, दोनों में 5G भी अच्छी तरीके से चल रही है। एंड ना बहुत लोग बोल रहे हैं कि इसमें 5G नहीं चल रहा है। तो पहले मैं पहला सवाल का आंसर देता हूं, सॉल्यूशन देने की कोशिश करता हूं। यार देखो, अगर आपका बीएसएनएल है ना, तो I would say, क्योंकि बीएसएनएल अभी भी 3G में है, अभी वो 4G में नहीं आया है, तो मे बी ये सपोर्ट ना करे। बट VI के साथ I don't think कि ऐसा होना चाहिए। अगर आप वोडाफोन का अपना पुराना सिम है ना, तो ट्राई करो उसे VI में पोर्ट कराने की या कन्वर्ट कराने की, या सिम चेंज करके देख लो, VI में प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। बट बीएसएनएल में क्योंकि वो 5G नहीं है, 4G भी नहीं है, तो वो प्रॉब्लम डेफिनेटली आ सकती है। एंड 5G बहुत लोगों का नहीं चल रहा है। यार देखो, मेरे में तो 5G चल रहा है, मैं ये लेके ना ट्रेवल भी मैंने किया तो 5G प्रॉपर चल रहा है एंड नेटवर्क की स्पीड्स वगैरह भी इंटरनेट की अच्छी है। बट मैं आप लोगों को कुछ कुछ सॉल्यूशंस बताता हूँ। यार पहला तो आप एक चीज करो कि आप देखो कि आपके फोन में जियो अनलिमिटेड 5G जो है वो दे रहा है कि नहीं। वो नहीं दे रहा है तो आप माई जियो में जाके ना उसे ऑन कर सकते हो, या फिर आप कस्टमर केयर में कॉल करके ऑन कर सकते हो, या फिर आपका सिम सपोर्ट करता भी है या नहीं। तो ये चीज आप पहले चेक कर लो। दूसरी चीज चेक करो कि आप अपने फोन में 5G जो नेटवर्क है ना उसमें जाके 5G ऑन है कि नहीं, क्योंकि 4G में किया हुआ रहेगा, LTE में किया हुआ रहेगा तो 5G नहीं चलेगा। तो ये दो चीज चेक करो। एंड अगर इसके बाद भी नहीं चलता है, आई होप कि इसके बाद डेफिनेटली चल जानी चाहिए, बट अगर इसके बाद भी नहीं चलता है ना तो आप मुझे कमेंट बताना, तो मैं एक इलेबोरेट प्रोसेस भी आपको कमेंट में लिख दूंगा, तो आप वो भी ट्राई कर सकते हो। बट गाइस, ये फोन का प्रॉब्लम नहीं है या सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि सॉफ्टवेयर मैंने लेटेस्ट अपडेट कर रखा है एंड 5G चल रहा था पहले भी अच्छी तरीके से एंड अभी भी अच्छी तरीके से 5G चल रहा है। नाउ जो तीसरी प्रॉब्लम है ना, ये काफी सीरियस प्रॉब्लम है, क्योंकि यार बहुत लोग बोल रहे हैं कि भाई उन्होंने फोन लिया था गेम खेलने के लिए, बट उसमें पबजी या जो बीजीएमआई है ना वो चल नहीं रहा है, वो क्रैश हो रहा है। बट गाइज यहाँ पे मैं एक चीज क्लियर कर देता हूँ, जब मैंने शुरू शुरू में फोन लिया था, 1 मंथ रिव्यू या 2 मंथ रिव्यू किया था ना, तब तक यार बीजीएमआई वगैरह सब अच्छे से चल रहा था। बट ना मुझे कमेंट्स आए मेरे 3 मंथ वाले रिव्यू में कि भाई पबजी उनका नहीं चल रहा है या बीजीएमआई उनका नहीं चल रहा है, क्रैश हो जा रहा है या ओपन नहीं हो रहा है। तो गाइस मैं आपको एक ही चीज रिकमेंड करूंगा कि आप अपना सॉफ्टवेयर अपडेट करो, क्योंकि मेरे में जो बीजीएमआई है ना, मैंने उसे री इंस्टॉल किया, पहले अनइंस्टॉल किया फिर री इंस्टॉल किया, अपना सॉफ्टवेयर अपडेट किया, ट्राई किया, अच्छे से चल रहा है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। हाँ, थोड़ा ज्यादा देर खेलता हूं ना, जब फोन गर्म होता है तो थोड़ा सा लैग इधर उधर देखने को मिलता है, बट अपार्ट फ्रॉम दैट यार ऐसा नहीं है कि फोन में गेम चल ही नहीं रहा है। यार आप लोग ट्राई करो अपने फोन को लेटेस्ट सॉफ्टवेयर में अपडेट करने की एंड तब बताओ अगर प्रॉब्लम आती है तो मैं ट्राई करूंगा कुछ सोल्यूशन देने की। वैसे टू बी ऑनेस्ट इसका और कोई सोल्यूशन है नहीं, आप वेट ही कर सकते हो या फिर एक बार अनइंस्टॉल करके रीइंस्टॉल करके गेम देख लो तो उससे ठीक हो जाती है तो अच्छी बात है, वरना सॉफ्टवेयर अपडेट करने से I would say कि 99% लोगों की ये चीजें ठीक हो जाएगी। क्योंकि कमेंट में भी ना बहुत लोग बोल रहे थे कि उनको ये प्रॉब्लम आ रही थी एंड जैसे ही सॉफ्टवेयर अपडेट किया तो वो प्रॉब्लम फिक्स हो गई। चौथा प्रॉब्लम है नोटिफिकेशन से रिलेटेड। तो गाइस बहुत लोग बोल रहे हैं ना कि उनको व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है। तो गाइस मैं यहाँ पे बोलना चाहूंगा कि ऐसा प्रॉब्लम मुझे तो नहीं हुआ है। ऑफ कोर्स यहाँ पे जो भी प्रॉब्लम्स है ना, मतलब उसमें से कोई भी प्रॉब्लम मुझे नहीं हुआ। मैं झूठ नहीं बोलूंगा, मुझे फोन पैसे नहीं देती है इसके लिए, अच्छे बोलने के लिए या बुरा बोलने के लिए, बट यार मैं जो एक्सपीरियंस कर रहा हूँ वो मैं बोल रहा हूँ एंड जो अदर लोग जो खराब एक्सपीरियंस कर रहे हैं ना तो वो भी मैं शेयर कर रहा हूँ। तो यहाँ क्लियर हो जाती है कि ब्रांड मुझे पैसा नहीं दे रही है। तो गाइज आप ना एक बार जाकर रीइंस्टॉल करो अपने व्हाट्सएप को, क्योंकि खासकर व्हाट्सएप में बोल रहे वो प्रॉब्लम आ रहा है, एंड चेक करो आपका व्हाट्सएप अप टू डेट है कि नहीं, and same software update check कर लो अपने फोन का, एंड एक बार सेटिंग्स में जाकर व्हाट्सएप में देख लो कि नोटिफिकेशन आपका वहां से ऑन है कि नहीं, कि वो नोटिफिकेशन जब आता है तो वो आपके कंट्रोल सेंटर में दिखे या नोटिफिकेशन पैनल में वो आए। तो ये चीज चेक कर लो। I would say कि ये प्रॉब्लम फिक्स हो जानी चाहिए, कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, सेटिंग्स में ही ये प्रॉब्लम होती है खासकर, या फिर जो डीएनडी वगैरह होता है ना, ये वो चेक कर लो कि उसमें कुछ सेटिंग्स में गड़बड़ होगी, तो ये चीज है। बाकी अगर मैं फिर से वही बोलूंगा, प्रॉब्लम आती है ना तो कुछ इलेबोरेटेड प्रोसेस हो सकती है जो मैं भी रिसर्च कर रहा हूं अभी, तो वो मैं आपको नीचे बता दूंगा अगर ऐसा कुछ होता है। बट I would say कि ये प्रॉब्लम फिक्स हो जानी चाहिए जो मैंने आपको प्रोसेस बताया। ओके, पांचवा और आखिरी प्रॉब्लम है स्क्रीन फ्लिकरिंग से रिलेटेड। गाइस बहुत लोग तो नहीं, बट यस कुछ लोगों ने मुझे कमेंट किया कि भाई उनका स्क्रीन ना फ्लिकर कर रहा है। तो भाई देखो, या तो आप अपने फोन को बाहर यूज कर रहे हो तो बहुत केसेस में ना हल्का हल्का ब्राइटनेस जब ज्यादा कम हो जाता है, लाइक आउटडोर का ब्राइटनेस बहुत बढ़ जाता है तो आपको कभी-कभी दिख सकता है, इवन कैमरा में भी वो चीज दिखता है, या फिर जब आप गेम खेल रहे हो बहुत ज्यादा हीट हो जाता है ना तो कभी-कभी फोन ऐसा बिहेव करता है। आईफोन में भी बग्स होते हैं बट वो ना ब्रांड फिक्स करती है, तो ये भी I would say कि एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हाँ किसी का स्क्रीन डैमेज हो गया, फ्लिकर होके बंद हो गया ना, तो ये डेफिनेटली मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है एंड ये 100 फोन में 2 फोन 3 फोन के साथ ये हो जाती है। तो वहां पे मैं कहना चाहूंगा कि भाई आपका किस्मत खराब है, आप एक बार जाके सर्विस सेंटर विजिट करो, मे बी वहां पे वो सॉल्व कर दे। बट ये ना कुछ फोन से रिलेटेड नहीं है, ये सारे फोन्स के साथ होता है एंड सारे ही स्मार्टफोन के ब्रांड के साथ ये चीज होती है, तो इसमें यार ज्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। बट हाँ ये एक प्रॉब्लम हो रही है तो मैंने सोचा एड्रेस कर देता हूँ। एक एडिशनल प्रॉब्लम है जो मैंने भी फील किया है एंड काफी लोग बोल रहे थे, वो है हीटिंग से रिलेटेड कि भाई फोन बहुत ज्यादा हीट करता है। तो देखो यार, शुरुआत में मैंने इसके रिव्यू में बताया था कि फोन हीट कर रहा था, बट 3 मंथ वाले रिव्यू में मैंने बताया कि भाई आप हैवी गेमिंग कर रहे हो या कैमरा यूज कर रहे हो, बाहर ज्यादा देर तक यूज कर रहे हो, तो यस फोन हीट करता है एंड थर्मल थ्रॉटल बीच बीच में कर जाएगा, बजट फोन है, ये चीज कॉमन होती है।
बट यस, अगर आप नॉर्मल यूज कर रहे हो तो थोड़ा वार्म होता है। एंड ये मोटो के रिसेंटली मैंने अभी फोन्स देखे हैं, वो सारे फोन्स में ये चीज हो रही है, बट ऐसा नहीं है कि उससे ना जब वो वार्म होता है नॉर्मल तो उससे इसके परफॉर्मेंस में कुछ प्रॉब्लम आए या फिर बहुत ज्यादा हीट हो जा रहा है कि आप फोन पकड़ नहीं पा रहे हो, तो ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। तो अगर आप ये फोन लेने का सोच रहे हो तो मैंने आपको प्रॉब्लम्स बता दिया, जो पॉसिबल सोल्यूशन है वो मैंने कोशिश की आप लोगों को बताने की, तो आप उस चीज से डिसाइड कर सकते हो। इसका थ्री मंथ मैं आई कार्ड में दे दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे आप जाके प्रॉपर चेकआउट कर सकते हो कैमरा के बारे में, परफॉर्मेंस, गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी है, एवरीथिंग। बट इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर देना, क्योंकि मैं इस सीरीज में ना अब मैं टॉप टेन प्रॉब्लम्स, टॉप फाइव प्रॉब्लम्स वाली वीडियोस लाऊंगा इस सीरीज में। एंड ये पहला वीडियो था, आप लोग बताओ, आप लोग कुछ सजेशन दे सकते हो इसे मैं किस तरीके से और इम्प्रूव कर सकता हूँ या फिर कौन से स्मार्टफोन का करना चाहिए। वैसे तो अभी मोटो एज फोर्टी नियो भी काफी हॉट टॉपिक है, काफी हॉट स्मार्टफोन है जिसके बारे में मैं करने का सोच रहा हूँ। तो आप लोग बताओ यार कि उसका करना चाहिए या नहीं, या आप लोग को भी कोई स्मार्टफोन का देखना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। वीडियो यहां तक देख लिया है, अगर अच्छा लगा है लाइक कर देना, अच्छा नहीं लगा है डिसलाइक बटन है आपके लिए। अगर स्मार्ट कंज्यूमर बनना चाहते हो, कोई फोर्स नहीं कर रहा हूं, बट सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि आपका कुछ नहीं जाएगा, मेरा एक सब्सक्राइबर बढ़ेगा, मुझे एक मोटिवेशन मिलेगी। वीडियो तक देख लिया है, अच्छा लगा लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो। मिलते हैं अगले वीडियो में।